दोस्तों, आपने एक कहावत सुनी होगी कि किसी से पैसा उधार लेने से अच्छा है कि घर बैठकर चटनी से रोटी खा लें। पर दोस्तों, आपने देखा होगा कि अगर आप घर में बैठ भी जाएँ, आपको पैसों की ज़रूरत है और आप किसी से उधार नहीं लेना चाहते हैं और आप चटनी से रोटी खा रहे हैं, तो दोस्तों वो चटनी से रोटी भी आप नहीं खा पाएँगे। क्यों? क्योंकि जो ज़रूरत आपकी दोस्तों पैसों से पूरी होगी, जो खर्चे आपके पैसों से पूरे होंगे, वो सिर्फ पैसों से ही पूरे हो सकते हैं, चटनी से वो पूरे नहीं होंगे। यानी कि दोस्तों अगर आपको ज़रूरत पैसों की है, कोई ऐसा काम है आपका जो कि आपको पूरा करना है, बच्चों की फीस जमा करनी है, या ऐसा भी हो सकता है घर में कोई बीमार पड़ गया, डॉक्टर को पैसे देने हैं, तो वहां पर आपको पैसों की ज़रूरत है, ना कि चटनी से रोटी खाने की ज़रूरत है। तो ऐसे में अगर आपको लगता है कि भाई आपको पैसों की ज़रूरत है, तो आज मैं आपको दो ऐसे तरीके बताऊंगा जहां पर आपको घर बैठकर पाँच मिनट के अंदर फ्री में पैसा मिल जाता है, वो भी एक लाख रुपए तक। उससे पहले दोस्तों आप यहां पर देख लें, जब भी आपके पास पैसा खत्म होता है तो आप क्या करते हैं, आप अपने दोस्तों से, यारों से पैसा मांगते हैं, अपने रिश्तेदारों से पैसा मांगते हैं। अगर आप अपने रिश्तेदार से पैसा मांगेंगे दोस्तों, कुछ इस प्रकार के रिव्यू देखने को मिलते हैं, यानी कि आपका रिश्तेदार भी एक बार कहेगा कि ठीक है देखता हूँ घर में पैसे होंगे तो दे देंगे, और उसके बाद दोस्तों ये जो है हंसते हैं। हंसते इसलिए हैं क्योंकि आपके पास पैसा नहीं है, आपके पास पैसा खत्म हो चुका है, और आपके जो रिश्तेदार है ना वो भी भाई साहब मुंह फेर लेते हैं, आपके जो दोस्त हैं वो भी मुंह फेर लेते हैं। भलाई उनके जेब में पैसा है पर उनके दिमाग में एक ही बात आती है कि यार सामने वाला व्यक्ति तो पैसे ही मांगता रहता है, इसके पास पैसा ही नहीं रहता, अगर हम हमने इसे पैसा दे दिया पता नहीं कब लौट आएगा। तो ये कहानी निकल कर आती है। तो ऐसे में दोस्तों हमेशा ध्यान रखो, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप कहीं ना कहीं ऐसी जगह से इंतजाम करो जहां पर आपकी छवि बरकरार रहे, आपकी इज्जत रहे, और खासकर आप रिश्तेदारों से या दोस्तों से पैसा मत मांगो। अब ऐसा क्यों दोस्तों? क्योंकि ये जो दोस्त होते हैं, ये जो रिश्तेदार होते हैं, यही परेशान करते हैं। अब ऐसा क्यों? यहाँ पर आप देखें दोस्तों, जब आपके पास पैसा होता है ना तो लोग आपके को कुछ इस तरीके से देखते हैं, यानी कि लोग आपकी बढ़ाई करते हैं, और उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास पैसा है तो आपसे पैसा भी मांगेंगे। पर अगर आपके पास पैसा नहीं है तब आपकी मदद कोई नहीं करेगा। आपके पास पैसा है सारे रिश्तेदार खड़े हो जाएंगे, सारे दोस्त खड़े हो जाएंगे, और आपके पास पैसा नहीं है तो कोई आपके पास फटकेगा भी नहीं। मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, मैं 2005 की आपको बात बताऊं, 2005 में मैं अपने गांव में रहता था, 2006 में मैं देहरादून आ गया था। तो 2005 में दोस्तों मैंने अपने गांव में एक आ, मतलब एक ऐसा दृश्य देखा कि एक आदमी था, वो बेचारा रिक्शा चलाया करता था। अब रिक्शा चलाकर वो अपनी मजदूरी निकाल लेता था, पर एक बार क्या हुआ, उसको पैसों की जरूरत पड़ गई और उसने गांव में ही एक पैसे वाला व्यक्ति था, उससे एक हज़ार रुपये ले लिए, वो भी पाँच परसेंट ब्याज पर। अब हुआ क्या दोस्तों, जैसे ही उसने उससे पाँच परसेंट ब्याज पर एक हज़ार रुपये लिए, जिससे पैसे उधार लिए थे वो रोज उसके घर आकर बैठ जाता था। यानी कि जिसने loan लिया था, जिसने पैसा उधार लिया था, उसके घर आकर रोज बैठ जाता था, उसकी चारपाई पर आकर लेट जाता था, और उसने बहुत दिनों तक ऐसे ही करता रहा। उसके घर में जिसने पैसे उधार लिए थे उसके बीवी बच्चे भी परेशान हो गए, और वो भी कहने लगे कि भाई किस आदमी से पैसा उधार ले लिया।
एक तो हम इसे ब्याज दे रहे हैं, ऊपर से हमारे घर में आकर रोज बैठ जाता है। यानी कि जिससे पैसा लिया था वो अपनी जो है रोब दिखा रहा था कि भाई मेरे पास पैसा है, और जिसने पैसा उधार लिया था उसकी बेइज्जती कर रहा था बार बार उसके घर आकर कि तेरे पास कुछ भी नहीं है। तो दोस्तों ये कुछ देखने को मिलता है। पर आज की इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसे loan app बताने वाला हूं जहां पर आपको दोस्तों इन चीजों से कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। यानी कि दोस्तों अगर अभी आपको पैसों की जरूरत है तो अभी मिल जाएगा। दो मिनट में दोनों दोनों जो ऐप है दो मिनट के अंदर पैसा प्रोवाइड करती हैं। यहाँ पर आपको मैक्सिमम कितना मिल सकता है, देखिए कम से कम आप जो है यहाँ पर पाँच सौ रुपये ले सकते हैं और मैक्सिमम जो ले सकते हैं दोस्तों वो एक लाख रुपए तक ले सकते हैं। यानी कि पाँच सौ रुपये सर एक लाख रुपए तक आपको आसानी से मिल जाते हैं। अभी मान लो कोई किसान है, कोई ऐसा व्यक्ति है जो जिसने कि आज तक ऑनलाइन loan नहीं लिया है, उसके पास सिबिल स्कोर भी नहीं होगा, तो उसको loan कैसे मिलेगा? तो देखिए ये जो मैं ऐप बताने वाला हूं दोस्तों, यहाँ पर आपको सिबिल स्कोर की भी आवश्यकता नहीं है और किसी भी इनकम की भी आवश्यकता नहीं है। आप कितने भी गरीब हैं, ठीक है, आप रिक्शा चलाते हैं या इसके साथ साथ आप कोई भी काम करते हैं, आप बिजनेसमैन हैं, नौकरी करते हैं, सबको यहाँ पर loan मिलता है। तो यहाँ पर सिबिल की आवश्यकता नहीं है, इनकम की आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर जरूरत है सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो को देखने की, उसके बाद समझने की कि आपको जो है loan कैसे मिलेगा। सबसे पहले दोस्तों मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, यहाँ पर आप देखेंगे जो पहला वाला ऐप होने वाला है, इस ऐप पर आपको कम से कम दोस्तों एक हजार रुपये और मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का loan मिलता है। और आजकल तो दोस्तों यहाँ पर वेलकम ऑफर चल रहा है, यानी कि वेलकम ऑफर के तहत आप जो है पचास हजार रुपए का loan इंस्टेंटली ले सकते हैं। दो मिनट के अंदर ये पैसा आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर होता है। और ये जो एनबीएफसी होने वाली है, यहाँ पर आप देख सकते हो दोस्तों P C I D S S standard, ये जो है दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे एनबीएफसी है, यानी कि आरबीआई द्वारा अप्रूव्ड एनबीएफसी से ही आपको loan मिलता है। सबसे अच्छी बात क्या है दोस्तों कि यहाँ पर आपको तीन महीने से लेकर छह महीने तक के लिए loan मिल जाता है। कम से कम तीन महीने और मैक्सिमम छह महीने तक के लिए भी loan ले सकते हो। इसके साथ साथ यहाँ पर आपको टेंशन नहीं है कि आपके घर पर आकर कोई परेशान करेगा। तो यहाँ पर करना क्या है दोस्तों, सिंपल सी बात है। यहाँ पर आप देखेंगे आपको ऑफर मिलेगा पचास हजार का, आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आपने प्रोसीड पर क्लिक किया तो आपसे यहाँ पर थोड़ी सी जानकारी पूछेगा ये ऐप। सिर्फ और सिर्फ इतनी जानकारी पूछनी है कि भाई आप जिस घर में रहते हैं वो आपका अपना है या रेंट का है या मतलब रिलेटिव का है, किसका है, तो बस आपको टिक लगाना है। उसके बाद पूछेगा कि भाई आप जो है रिलेशनशिप बताओ अपना, आपकी शादी हुई है या नहीं हुई है, सिंगल है या मतलब क्या है, वो आपको यहाँ पर बताना है। और इसके साथ साथ आपको ये बताना है कि आप सैलरीड हैं, कहीं पर नौकरी करते हैं, सेल्फ एम्प्लॉय हैं, आपका अपना काम है, स्टूडेंट हैं या होम मेकर हैं, यानी घर में रहते हैं, जैसे किसान वगैरह हो गए, तो कुछ ऐसा तरीके के हैं, तो इनमें से आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और जैसे ही नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला ऑप्शन आता है। यहाँ पर क्या है कि भाई आप कितने पढ़े लिखे हैं, क्या आप दसवीं से कम हैं या आप टेंथ पास हैं या ट्वेल्थ पास हैं या ग्रेजुएट है या डिप्लोमा है या पोस्ट ग्रेजुएट हैं, आपको यहाँ पर टिक लगाना है। उसके बाद छोटी सी और आपसे पूछेंगे कि आपका जो है यहाँ पर देखेंगे इंडस्ट्री योर वर्क कैसा काम है, तो यहाँ पर आप टिक करके दोस्तों सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर आपसे मंथली इनकम पूछेंगे कि भी आप महीने में कितना कमा लेते हो, हज़ार कमाते हो, दो हज़ार कमाते हो, दस हज़ार कमाते हो, पचास हज़ार कमाते हो, कितना पैसा कमा लेते हो, आप यहाँ पर दो है दोस्तों यहाँ पर टाइप कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको इन दोनों बॉक्स पर जो है टिक लगाना है और डन पर क्लिक कर देना है। बस इतना करने मात्र से यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने एक प्रोग्रेस होने लगेगा, प्रोग्रेस स्टार्ट होगा और उसके बाद दोस्तों आपको जो भी इस ऐप की तरफ से loan ऑफर किया जाएगा वो आपके सामने निकल कर आएगा, जो कि इस तरीके से आपको देखने को मिलता है। अब यहाँ पर दोस्तों आप जो है क्लिक करके इस loan की अमाउंट को कम या ज़्यादा भी कर सकते हो। आप चार हज़ार भी ले सकते हो, पचास हज़ार भी ले सकते हो, चालीस हज़ार भी ले सकते हो। यानी कि यहाँ पर आपको पचास हज़ार रुपये तक ऑफर किए जाएंगे। उसमें अगर आप चाहो तो कम भी ले सकते हो, पर ज़्यादा नहीं, मतलब एक लिमिट आपको बताई जाएगी आपके डॉक्यूमेंट के आधार पर, जो आपने डिटेल दी है उसके आधार पर आपको बताया जाएगा कि आपको इतने रुपये तक का loan ऑफर किया जा रहा है। तो मैक्सिमम यहाँ पर आपको एक लाख रुपए तक का loan मिल सकता है, पर ऑफर में पचास हजार तक का चल रहा है। उसके बाद दोस्तों आपकी यहाँ पर पूरी की पूरी डिटेल आ जाएगी, रिपेमेंट का ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर देखिए आपको एक टिक करना है। अगर आपको लगता है कि चार पाँच हज़ार या दस हज़ार या बीस हज़ार ये आपको जितने भी देखने को मिलेंगे उतने अगर आपको पसंद है तो सिंपल दोस्तों एग्री एंड प्रोसीड पर क्लिक करना है। अब जैसे ही आप एग्री एंड प्रोसीड पर क्लिक करेंगे उसके बाद दोस्तों आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा, यहाँ पर आपको नाम देना है और आप ये पैसा जिस बैंक खाते में ट्रांसफर करना चाहते हैं उसका जो है दोस्तों यहाँ पर बैंक अकाउंट का नंबर देना है और यहाँ पर अपने बैंक अकाउंट का आईएफएससी कोड देना है, बैंक का आईएफएससी कोड। बस इतना देने मात्र से आप जो है रिसीव मनी पर क्लिक करेंगे और जैसे ही आप रिसीव मनी पर क्लिक करेंगे दोस्तों आपके सामने जो है डिटेल आ जाएगी कि ये जो पैसे हैं आपके बैंक अकाउंट में डायरेक्ट ट्रांसफर कर दिए गए हैं। यहाँ पर आप डिटेल देखेंगे और इस तरीके से आपके पास जो है बैंक की तरफ से एसएमएस आएगा कि इतने पैसे आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर हो गए। अब बताओ दोस्तों इस ऐप में जो कि मैंने आपको बताया, कहीं पर आपने देखा कि सिबिल स्कोर की आवश्यकता पड़ी, कहीं पर आपने देखा कि आपने कोई बैंक का स्टेटमेंट दिया हो कि भी आप कितना पैसा कमाते हैं कितना नहीं कमाते हैं। आपसे सिर्फ नॉर्मल पूछा गया आपकी शादी हुई है नहीं हुई है, कितना कमाते हैं, क्या करते हैं, टेंथ पास हो ट्वेल्थ पास हो कितने, ये पूछा गया और आपको यहाँ पर पैसा मिल गया। ठीक है, इतना करने मात्र से पैसा मिल जाता है, ज्यादा कुछ भी नहीं करना है। तो दोस्तों ये तो एक ऐप हो गया जो कि आपको कुछ इस तरीके से loan प्रोवाइड कराता है। अब एक और ऐप है दोस्तों जो कि आपको कम से कम साढ़े सात सौ रुपये और मैक्सिमम पचास हजार रुपये तक का loan प्रोवाइड कराता है और इसका जो ब्याज रहता है दोस्तों वो दो से लेकर तीस पर, दो से लेकर तीस परसेंट के आसपास रहता है। यानी कि आप मानकर चलें कि दोनों ही जो ऐप हैं वो दो परसेंट से लेकर तीन परसेंट पर मंथ यानी कि महीने का ब्याज आपसे लेते हैं। ठीक है, जितने महीने का भी लिए भी आप loan लोगे उतने महीने का ब्याज आपको कुछ इस तरीके से पड़ेगा दोनों ही ऐप में। और कम से कम यहाँ पर देखेंगे आप इस ऐप में आपको बासठ दिन और मैक्सिमम छह महीने के लिए आप loan ले सकते हो। यहाँ पर भी सिंपल है, आपको क्या करना है दोस्तों, आपके पास जो है आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, एक बैंक खाता होना चाहिए। अगर आपके पास इतना है, एक मोबाइल नंबर होना चाहिए, बस इतने होने मात्र से आपको पचास हजार रुपये मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको टर्म एंड कंडीशन यहाँ पर देखने को मिलेगी। आपका जो इंटरेस्ट है दोस्तों दो से लेकर तीन परसेंट रहता है, जो कि मैंने आपको बताया। प्रोसेसिंग फीस दो परसेंट के आसपास रहती है। इसके साथ साथ यहाँ पर आप देखेंगे छह महीने तक के लिए loan ले सकते हैं। इस ऐप की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको ब्रांच नाम की एप्लीकेशन देखने को मिलेगी, फोर पॉइंट फाइव के रेटिंग है और दस मिलियन से ज्यादा इसके डाउनलोड है।
तो इतनी शानदार ऐप होने वाली है, दोनों ही ऐप जो है आपको इंस्टेंटली loan प्रोवाइड कराती हैं। दोनों जो ऐप है दोस्तों, इनके जो लिंक है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेंगे, कमेंट्स बॉक्स में भी मिलेंगे। तो आप यहाँ पर आकर बिना सिबिल, बिना इनकम के आसानी से loan ले सकते हैं और अपनी इज्जत बचा सकते हैं। और मैं यही कहूंगा दोस्तों, किसी के आगे हाथ फैलाना बंद कर दो, इन दोनों ऐप को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लो। जब भी आपको पैसों की आवश्यकता हो यहाँ से पैसा ले लो और जब आपके पास हो जाए दोस्तों, आप जो भी आपका शेड्यूल होगा उसके हिसाब से आप जो है रिपेमेंट कर दो। इससे पहली वाली जो ऐप मैंने बताई थी दोस्तों वो थी True Balance, वो भी बहुत शानदार ऐप है। दोनों ही ऐप पर जाकर आप जो है loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अब आप में से बहुत सारे लोगों के ये कमेंट्स होंगे कि सर लाइव प्रूफ नहीं दिखाया है, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आप जो है चैनल पर जाएं, उसके बाद प्लेलिस्ट पर जाएं और प्लेलिस्ट पर जाने के बाद आपको देखने को मिलेगा लाइव loan वीडियो। जो प्लेलिस्ट है उस पर आप क्लिक करें और वहां पर मैंने आपको जो है लाइव प्रोसेस दिखाया है मोबाइल से कि आप लाइव loan कैसे ले सकते हैं, और इन दोनों ही ऐप की जो है आपको वीडियो वहां पर मिल जाएगी। तो ऐसे में दोस्तों आप इसका भरपूर फायदा उठाएं, किसी से पैसा मांगना बंद कर दें, सिबिल स्कोर की कोई टेंशन नहीं है, इनकम की टेंशन नहीं है। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि यहाँ पर हमेशा आपको loan से संबंधित वीडियो मिलती रहती है।